Audio Jungle. Audio Jungle.
Hello everyone, इस वीडियो में हम देखेंगे कि मार्केट का PSD कैसे यूज करें Delux Editor में। तो चलिए देखते हैं। यहाँ पे देखिए एम का एक बटन है, बस उसको क्लिक करना है। देखिए क्लिक करते ही मेरा डेस्कटॉप का फोल्डर ओपन हो गया। यहाँ पे आप कोई भी ड्राइव सिलेक्ट कर सकते हो जहाँ पे आपका मार्केट का PSD है। मेरा डेस्कटॉप में Market PSD मैं लिख चुका हूँ, वहाँ पे मेरा है PSD. बस उसको सिलेक्ट करूँगा, then okay कर दूंगा। ये जब सॉफ्टवेयर में एडेड हो जाएगा ना, वो आपको मैसेज डिस्प्ले कर देगा सर, देख लीजिए। देखिए सर मैसेज डिस्प्ले हो गया है, ये आपका PSD ऐड हो गया Delux Editor में। बस ओके करना है उसको। यहाँ पे मार्केट टेम्पलेट्स पे आना है। देखिए यहाँ पे आपका डिस्प्ले नहीं कर रहा है क्योंकि ये आपका जनरेट नहीं हुआ है, हम जनरेट नहीं किया थम्स को। बस हम थम्स को जनरेट करेंगे, जनरेट पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे देखिए थम्स जनरेट हो जा रहा है। आप जितने भी PSD मार्केट का इंपुट किए हो बस इतने ही इंपुट करेगा थम्स। ओके देखिए मेरा प्रोसेसिंग कंप्लीट हो चुका है। बस मार्केट का टेम्पलेट में क्लिक करूंगा, देखिए अभी मेरा डिस्प्ले हो गया क्योंकि वो थम्स जनरेट नहीं हुआ था, अभी थम्स जनरेट हो गया, देख लीजिए। बस मैं कोई भी PSD को क्लिक करूंगा, डबल क्लिक, PSD ओपन हो गया मेरा, ठीक है ना। बस आपको कुछ करना नहीं है, शिफ्ट बटन दबा के लेयर को सिलेक्ट करना है, देखिए, ठीक है ना। शिफ्ट बटन दबा के लेयर को सिलेक्ट करना है। देखिए मैं लेयर सिलेक्ट कर चुका हूँ। बस फोटो पैनल में आना है आपको। आप जितने भी इसमें लेयर है इतना फोटो आपको डाल देना है, ठीक है ना। देखिए देखिए मैं फोटो सिलेक्ट कर रहा हूँ। देखिए आपका लेयर कितना है, साठ ठो लेयर है, और मैं कितना सिलेक्ट किया हूँ, साठ फोटो सिलेक्ट किया हूँ, ठीक है ना। बस आपको कुछ करना नहीं है, right click magic fill image को क्लिक कर देना है। देखिए ये सॉफ्टवेयर क्या करेगा, horizontal photo horizontal layer, vertical photo vertical layer में डिटेक्ट करेगा सर, देख लीजिए। आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, देख लीजिए। आप किसी भी मार्केट का PSD आप यूज कर सकते सर। कोई भी आप, आपके पास अगर ओल्ड का PSD हो या आपके पास पुराना का PSD हो या आप कहीं से आप खरीद के लाए हो, वो भी PSD आप यूज कर सकते हैं इस सॉफ्टवेयर में, कोई दिक्कत नहीं है सर, देख लीजिए। देखिए हमारा मार्केट का PSD पूरा कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे आप अगर क्लिप आर्ट देना चाहते हो तो बस जितना एरिया को सिलेक्ट करना है सिलेक्ट कर लीजिए, क्लिप आर्ट देना है। यहाँ पे कोई भी क्लिप आर्ट दे सकते हो, देख लीजिए तरह तरह की क्लिप आर्ट दे। बस वर्डिंग देना चाहता हूँ, देख लीजिए वर्डिंग लग गया सर, कितना अच्छा लुक लग रहा है सर, देख लीजिए। आप जैसा चाहिए ऐसे कर सकते हो सर। बस इस फोटो को मैं यहाँ पे डालना चाहता हूँ स्वैप, बस स्वैप कर लीजिए, देख लीजिए मेरा दोनों फोटो स्वैप हो जाएगा ऑटोमेटिकली। देखिए स्वैप हो गया सर, कितना कमाल का चीज़ है, देख लीजिए। फिर एक नया टैग करते हैं मार्केट का PSD, ठीक है ना। बस इसको क्लिक करता हूँ, डबल क्लिक, देखिए मेरा मार्केट का पेज ही ऑटोमेटिक ओपन हो चुका है। मेरे को क्या करना है, बस लेयर को सिलेक्ट करना है, ठीक है ना, शिफ्ट बटन दबा के बस देखिए लेयर को सिलेक्ट करके मेरा सिलेक्ट हो गया लेयर। फोटो पैनल में आना है मेरे को और फोटो फिल करना है। देख लीजिए, देखिए यहाँ पे कितना लेयर है, सिक्स लेयर है। मैं कितना फोटो डाला हूँ, सिक्स। देखिए जब भी आप फोटो सिलेक्ट करते हो यहाँ पे स्टेटस बार दिखाएगा कितना फोटो सिलेक्ट कर रहे हो। बस राइट क्लिक मैजिक फिल इमेज को क्लिक करना है। देखिए मेरा photo automatic horizontal layer horizontal में जाएगा, वर्टिकल लेयर वर्टिकल में जाएगा सर, कोई प्रॉब्लम नहीं है सर। देख लीजिए, देखिए हमारा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है ना। आप किसी भी पीएसडी यूज कर सकते हैं, ठीक है ना। देख लीजिए ये मार्केट का आप पीएसडी है। बस मेरे को क्या करना है, सेव एज Delux Editor का सबसे बेस्ट ऑप्शन है, देख लीजिए। बस सेव एज को क्लिक करना है। यहाँ पे आपको पूछ रहा है कि आप पीएसडी सेव करना चाहते हो या जेपेग, मेरे को दोनों सेव करना है, बस दोनों का टिक कर लीजिए। आप पीएसडी का नाम सिलेक्ट कीजिए, क्या नाम देना चाहते हो। मैं यहाँ पे एल्बम टू लिख लेता हूँ, ठीक है ना, ए टू, बस ओके कर दूंगा। देखिए सर मेरा ये पीएसडी ऑटोमेटिक सेव हो जाएगा सर। ये पीएसडी में और इमेज में दोनों में सेव होगा सर। बस इसको भी ऐसा करना है, save as PSD and JPEG, और यहाँ पे ए वन, ठीक है ना, एल्बम वन, उसके बाद ओके कर दूंगा। देखिए जेपेग एंड पीएसडी दोनों एक साथ सेव होगा सर, कोई प्रॉब्लम नहीं है सर। देख लीजिए आप जो भी फोटो यूज करते हो ना, यहाँ पे यूज बोल के लिखेगा सर, क्योंकि आपको पता होगा कि कितना पीएसडी मैं यूज कर चुका हूँ मेरा ओल्ड पीएसडी में, ठीक है ना। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching Delux Editor.